सो हेलो गाइज, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं कि अगर आप चेक करना चाहते हैं कि मेरा जो पैन कार्ड है वो एक्टिवेट है या नहीं है, यानी कि आपका पैन कार्ड चालू है या बंद है, किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूं कि जो पैन कार्ड है उसको अगर आप आधार कार्ड से लिंक नहीं करते हैं तो इसका लास्ट डेट तीस जून दो हज़ार तेईस है। और हाँ, वो भी आपको एक हज़ार पेमेंट करके आपको पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कराना होगा। अगर आप लिंक करवा लिए हैं तो अच्छा बात है, अगर आप लिंक नहीं किए हैं तो उस पर वीडियो बना करके अपने चैनल पर अपलोड कर रखा हूँ कि किस तरीके से आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। और उस वीडियो का लिंक यही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्टली अपना पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। और अगर आप चेक करना चाहते हैं कि मेरा जो पैन कार्ड है वो आधार कार्ड से लिंक है या नहीं, किस तरीके से चेक करें, तो उस पर भी ऑलरेडी वीडियो बना करके अपने चैनल पर अपलोड कर रखा हूँ। और सारी वीडियोज़ का लिंक यही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली आप उस वीडियो को देख सकते हैं और डायरेक्टली आप अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो पैन कार्ड है वो एक्टिवेट है या नहीं है, चालू है या फिर बंद हो गया है। क्योंकि दोस्तों अगर आप तीस जून से पहले पहले अगर आप पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं कराते हैं तो आपका जो पैन कार्ड है वो डिलीट कर दिया जाएगा, निष्क्रिय कर दिया जाएगा, फिर वो आपका पैन कार्ड किसी काम का नहीं रहेगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए। इस वीडियो में आप लोग को step by step full process बताने वाला हूँ। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नया है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो जब मैं अपने चैनल पर अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और आपको ब्राउज़र को ओपन करने के बाद सर्च बार में सर्च करना है ई फीलिंग। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैं ऑलरेडी सर्च कर रखा हूँ। जैसे ही आप ई फीलिंग सर्च करने के बाद इंटर पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अगला पेज खुलकर ओपन हो जाएगा। और ये जो फर्स्ट लिंक दिख रहा है इनकम टैक्स का, और उसी फर्स्ट लिंक के ऊपर क्लिक कर देंगे। आप जैसे ही वो फर्स्ट लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं तो फिर से यहाँ पर अगला पेज कुछ इस तरीके से खुलकर ओपन हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ई फीलिंग का जो ऑफिशियल पोर्टल है वो पोर्टल यहाँ पर खुलकर ओपन हो गया है। और इस पोर्टल का लिंक यही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली आप इस पोर्टल पर आ सकते हैं। और आप जैसे ही इस पोर्टल पर आते हैं तो नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर क्विक लिंक्स में बहुत सारा यहाँ पर लिंक आपको देखने को मिलेगा, ई वेरीफाई रिफंड रिटर्न, और इसके बाद link Aadhaar status, link Aadhaar, और इसके बाद income tax return, I T R status, या फिर यहाँ और उसी के नीचे में देख सकते हैं यहाँ पर income tax calculator, e pay tax, और यहाँ पर now tax payment status, instant e pan card, नया पैन कार्ड आप यहाँ से बना सकते हैं। और इसके बाद देख सकते हैं ऑथेंटिकेशन, मतलब बहुत सारा इस तरीके से आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा। और जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं वेरीफाई your pan, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है आपको, क्योंकि आपको चेक करना है कि मेरा पैन कार्ड वेरीफाई है या नहीं है। तो जैसे ही आप वेरीफाई your pan के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से थोड़ा सा लोडिंग लेगा और आपको थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना होगा। जब तक ये लोडिंग खत्म नहीं होता है तब तक आपको थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना होगा। और जैसे ही ये लोडिंग अच्छे तरीके से ओपन हो जाता है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अगला पेज अच्छे तरीके से लोडिंग होने के बाद कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। और जैसे ही आप इस पेज पर आते हैं तो वेरीफाई your pan और उसी के नीचे में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फर्स्ट में सबसे पहले तो आपसे पूछा जा रहा है आपका पैन कार्ड नंबर, जो भी आपका पैन कार्ड नंबर होगा उसको यहाँ पर फर्स्ट में फिल कर देंगे। इसके बाद पैन कार्ड पर जो भी आपका नाम होगा उसको यहाँ पर फुल नेम में इंटर करेंगे और जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा उसको डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपके पैन कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उसको यहाँ पर फिल कर देंगे। और जैसे आप सारे डिटेल्स को फिल करने के बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो चलिए दोस्तों मैं अपने सारे डिटेल्स को फिल कर लेता हूँ, इसके बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों आप जैसे ही सारे डिटेल्स को फिल करने के बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं जो भी आपके पैन कार्ड से मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस पर एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपको यहाँ पर बोला गया है please provide the O T P send to, जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा वो। और जैसे आप ओ टी पी को फिल करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो वैलिडेट का ऑप्शन मिलेगा और उसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप वैलिडेट के ऊपर क्लिक करते हैं तो फाइनली यहाँ पर आपका स्टेटस, पैन कार्ड स्टेटस बता दिया जाएगा कि आपका जो पैन कार्ड है वो एक्टिवेट है या नहीं है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं PAN is activate and details are as per PAN, यानी कि जो भी आपका पैन कार्ड है वो यहाँ पर आपका एक्टिवेट है। जिसका भी यहाँ पर पैन कार्ड एक्टिवेट नहीं हो रहेगा तो वहाँ पर आपको वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर डीएक्टिवेट बता दिया जाएगा। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं भाई आ, मेरा जो पैन कार्ड है वो एक्टिवेट है, पैन is activate यहाँ पर बता रहा है। तो इसी तरीके से दोस्तों आप अच्छे तरीके से अपना पैन कार्ड को चेक कर सकते हैं कि मेरा जो पैन कार्ड है वो एक्टिवेट है या नहीं है। तो चलिए दोस्तों आशा है कि ये सब जानकारी आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल कर लें, ताकि जब मैं अपने चैनल पर वीडियोज़ अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। और हाँ, अगर आपको पैन वेरीफाई स्टेटस चेक करने में किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमें इस वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएं। मैं पूरा कोशिश करूंगा कि आपका कमेंट का रिप्लाई करूं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thank you, thanks for watching this video. तो अभी के लिए बाय बाय।